सभी का स्वागत है। आज हम लोग CLASS 8 झारखंड बोर्ड बुक का प्रश्न पाठ चार घात और GHATANK AUR GHAT का प्रश्नावली चार दशमलव एक का प्रश्न संख्या सात बनाएँगे। सात में कहता है, प्रश्न संख्या सर सात कहता है, यदि दो के घात एन गुना दो के घात छः बटे दो के घात माइनस तीन बराबर दो के घात अठारह है तो एन का मान ज्ञात कीजिए। आप प्रश्न अपने बुक में भी, अपने पाठ्य पुस्तक में भी देख सकते हैं। इसको हल कैसे करेंगे? तो इसको हल करने के लिए हम लोग पहले अपना जो घातांक का सूत्र है उसका प्रयोग करेंगे। क्या सूत्र था? हम लोग जब गुना होता है, आधार एक ही और गुना में हो तो उसको हम लोग जोड़ देते हैं, यानी कि दो के घात एन प्लस छः बटे दो के घात माइनस तीन बराबर दो के घात अठारह, इतना करेंगे। फिर यहाँ देख रहे हैं ये भागा में है तो घात क्या होगा? जब भागा में हो तो घात घट जाता है, यानी कि माइनस माइनस तीन बराबर दो के घात अठारह, यानी दो के घात n plus six plus three बराबर दो के घात अठारह, यानी दो के घात एन प्लस नौ बराबर दो के घात अठारह। यहाँ आधार दोनों का दो ही है, इसलिए घात भी बराबर होगा, इसलिए लिखेंगे एन प्लस नौ बराबर अठारह, तो एन का मान हो जाएगा अठारह माइनस नौ बराबर नौ, एन का मान आपका आ गया नौ। इस तरह से प्रश्न हल करेंगे। हम लोग क्या किए, समीकरण दिया हुआ था, हल करने के लिए घात और घातांक का जो सूत्र हम लोग पढ़े थे उसके अनुसार आगे बढ़ेंगे और उसको आराम से बनाते चलेंगे। प्रश्न संख्या आठ में भी है, निम्न में से x का मान ज्ञात कीजिए। X का मान ज्ञात करना इस समीकरण में, तो आप देख रहे हैं चार बटे नौ बराबर दो, इधर जो है दो बटे तीन है, यहाँ आधार अलग है तो पहले आधार एक ही लाएँगे। इसको चार बटे नौ यानी चार को हम लोग कह सकते हैं दो के घात दो और नौ को तीन के घात दो का घात x माइनस सात बराबर दो के घात तीन का घात दो। अब ये एक ही घात है तो इसको कह सकते हैं दो के घात तीन का घात दो और ये हो जाएगा x माइनस सात बराबर दो के घात तीन का घात दो। इस तरह से फिर हम लोग क्या करेंगे, ये आधार एक ही हो गया तो घात भी एक होगा, इसलिए लिखेंगे दो के घात दो गुना x माइनस सात बराबर दो, यानी दो दो कट गया तो x बराबर हो जाएगा माइनस प्लस सात, x का मान यहाँ सात आएगा। दूसरा प्रश्न में देख रहे हैं कि दो के घात माइनस दो के घात तीन एक्स बराबर आठ का घात दो एक्स प्लस वन। अगर हम लोग दो के घात तीन एक्स कहने का अर्थ हुआ कि दो के घात तीन के घात एक्स बोल सकते हैं, आठ के घात टू एक्स प्लस वन, दो के घात तीन यानी आठ के घात एक्स बराबर आठ के घात टू एक्स प्लस वन, यानी आधार एक है तो घात बराबर होगा, यानी एक्स बराबर टू एक्स प्लस वन, यानी इसको अगर इसको इधर ले जाएँ और इसको इधर ले आएँगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स माइनस एक्स बराबर माइनस वन, यानी एक्स बराबर माइनस वन, ये आपका मान निकल गया।
प्रश्न संख्या नौ हम बोर्ड पर लिख रहे हैं, उसके बाद फिर बताएंगे। तो प्रश्न संख्या आठ का तीसरा, पाठ्यपुस्तक के पीछे आठ का तीन भी है। तो आठ का तीसरा में दो के घात एक्स गुना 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 दो के घात एक्स का बराबर है दस सौ चौबीस। यानी आप देख रहे हैं कि दो के घात क्या बार है, पाँच बार, यानी कि ये हो जाएगा दो के घात, जब घात के गुना के रूप में हो आधार तो जुड़ जाता है x plus x plus x plus x plus x बराबर हो जाएगा दस सौ चौबीस। अब दस सौ चौबीस को हम लोग क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे और उसको भी दो के घात के रूप में लिखेंगे। दो से लिखेंगे पाँच, पाँच बार में एक दो, फिर दुक्का से लिखेंगे ये दो बार में जाएगा, फिर पाँच बार में दो सौ छप्पन, फिर दुक्का से आ जाएगा एक दो और आठ, फिर दुक्का से चौंसठ, फिर दुक्का से बत्तीस, दुक्का से सोलह, दुक्का से आठ, दुक्का से चार, दुक्का से दो। कितना बार है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी दो के घात पाँच एक्स बराबर दो के घात दस, यानी कि आधार एक है इसलिए पाँच एक्स बराबर दस हम लोग लिखेंगे। यहाँ पे क्या पहले हम लोग को क्या करना है, प्रश्न को हम लोग GHATANK का सूत्र यूज प्रयोग करते हुए इसको इस तरह से लिखेंगे, फिर ये अभाज्य गुणनखंड करके इसको दो के घात में लिखेंगे, क्योंकि यहाँ आधार दो है, एक तरफ बाईं हाथ तरफ दो है, इसलिए दाईं हाथ भी दो के आधार घा, घात के रूप में होना चाहिए। इसको लिखेंगे तो फिर यहाँ आ जाएगा इस तरह से पाँच एक्स बराबर दस, तो एक्स का मान हो जाएगा दस बटे पाँच बराबर दो, यानी एक्स का मान दो आएगा। ये प्रश्न आपका आठ का तीसरा था। प्रश्न आठ का चौथा भी आप देख रहे हैं इस तरह से है, पाँच का घात एक्स प्लस वन गुना पाँच का घात एक्स माइनस वन बराबर इकतीस पच्चीस। तो यहाँ तो अगर सूत्र लगाइए तो पाँच के घात एक्स प्लस वन गुना एक्स माइनस वन, ये घात जुट जाएगा, गुना नहीं होगा, ये जुटेगा, इतना प्लस एक्स माइनस वन बराबर इकतीस पच्चीस का। अब हमको तीन हज़ार एक सौ पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड करते हुए क्या करना है, पाँच के घात में लिखें तो पाँच छः तीस, पाँच दूना दस, पचे पच्चीस, छः सौ पच्चीस, फिर पचका से एक सौ पच्चीस बार, फिर पचका से पच्चीस बार, फिर पाँच से पाँच बार, तो ये पाँच के घात पाँच के घात पाँच लिखेंगे। ये हो जाएगा पाँच के घात, ये कट जाएगा दो एक्स बराबर पाँच के घात पाँच, ठीक है। तो ये हो जाएगा आधार एक है तो यानी टू एक्स बराबर पाँच, यानी एक्स बराबर पाँच बटे दो, यानी दो पूर्णांक एक बटे दो होगा। इस तरह से आपका आठ नंबर का चौथा समाप्त हुआ। नौ नंबर आपका प्रश्न है, यदि ए बराबर माइनस एक और बी बराबर माइनस दो तो मान ज्ञात करना है ए के घात बी प्लस बी के घात ए। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले ए का मान रखेंगे इतना और बी का मान जो है रखते जाएंगे।
इस तरह से मान रख दीजिए। माइनस एक को दो बार गुना कीजिएगा तो एक आएगा और प्लस ये दो के घात माइनस एक है यानी एक बटे दो, इसको फिर लघुत्तम लीजिए, लघुत्तम लीजिएगा दो यानी दो प्लस एक यानी तीन बटे दो। पहला सवाल का हल तीन बटे दो। फिर यहाँ भी उसी तरह से हम लोग मान रखेंगे ए और बी का, ए का मान इतना रख दिए माइनस बी का मान रख के इस तरह से किए, ये दो बार गुना कीजिएगा तो एक माइनस ये एक बटे दो, इसका लघुत्तम लीजिएगा तो दो एक माइनस दो माइनस एक यानी एक बटे दो। दूसरा का भी लिख ला। फिर तीसरा में है ए के घात बी गुना बी के घात ए, ए का मान माइनस एक और बी का घात हम रखेंगे दो गुना दो के घात माइनस एक, यानी कि ये हो जाएगा एक गुना एक बटे दो, यानी इसका मान एक बटे दो। फिर यहाँ भाग करना है यानी कि माइनस ए के घात दो बटे दो के घात माइनस एक, यानी कि ये हो जाएगा एक भागा एक बटे दो यानी एक गुना दो बटे एक यानी दो।
इस तरह से आपका प्रश्नावली चार दशमलव एक समाप्त होता है। अगले एक्सरसाइज देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।